दोस्तों, प्रदूषण यह शब्द हमने अपने निजी और रोज के जीवन में सुन रखा है। फिर प्रदूषण यानी क्या है? प्रदूषण किन पदार्थों का होता है? ऐसे अनेक प्रश्न हमारे मन में उठते हैं। दोस्तों, प्रकृति में मौजूद अनेक घटकों का हानिकारक दूषितीकरण यानी प्रदूषण है। मानव प्रकृति में अनेक बदलाव लाता है और उसका परिणाम अवश्य दिखाई देता है। वाहनों की बढ़ती संख्या, बढ़ती हुई जनसंख्या, कीटनाशक तथा रासायनिक खादों का उपयोग, खेती करने की गलत पद्धतियाँ आदि के कारण हवा, पानी, ज़मीन, मिट्टी आदि घटक दूषित बने हैं और इसका विपरीत परिणाम मानव पर भी हो रहा है। फिर दोस्तों, हमारे आसपास जो चीज़ें दिखाई देती हैं, क्या उनसे प्रदूषण होता है? इसका विचार कीजिए। क्या हम साफ शुद्ध पानी पीते हैं? क्या शुद्ध हवा हमें मिलती है? आसपास शांत वातावरण है क्या? इसका अवश्य विचार कीजिए। प्रदूषण यानी क्या है, वो कैसे होता है, इसकी पढ़ाई हम करने वाले हैं। पृथ्वी के नैसर्गिक घटकों के कारण पर्यावरण बनता है। ऐसे अनेक घटकों के कारण परिसंस्थान का निर्माण होता है। इन परिसंस्थानों में जो हानिकारक बदलाव होते हैं उसे प्रदूषण कहते हैं। प्रदूषण का उगम स्रोत और प्राप्तकर्ता क्या होता है? जिस जगह से प्रदूषण होता है तथा पर्यावरण में फैल जाता है वह उगम स्रोत है, और जिस जगह पर प्रदूषण ठहरता है तथा मानव तथा पशुओं को हानि पहुंचाता है वह प्राप्तकर्ता होता है। प्रदूषण के निर्माण में अनेक घटक कारण बनते हैं। परिसंस्थान के नैसर्गिक कार्य में बाधा उत्पन्न करने वाले अजैविक और जैविक घटकों पर घातक परिणाम करने वाले घटकों को प्रदूषक कहते हैं। यह प्रदूषक नैसर्गिक तथा मानव निर्मित होते हैं। प्रदूषक द्रव अथवा घन स्वरूप में हो सकते हैं। प्रदूषकों का वनस्पति अथवा प्राणियों की प्रजाति के पलने बढ़ने पर कुछ प्रमाण में असर होता है। मानवीय सुविधा, स्वास्थ्य, मालमत्ता में कुछ हस्तक्षेप होता है। कुछ प्रदूषक विघटनशील होने के कारण पर्यावरण में सुरक्षित नहीं रहते। अब आप ही विघटनशील और अविघटनशील प्रदूषकों के नाम बताइए। कुछ प्रदूषकों से तैयार होने वाले उत्पाद प्रदूषण युक्त होते हैं। खाद नाइट्रोजन, पोटेशियम और फास्फोरस नामक रसायनों से बनाई जाती है, लेकिन खाद खेती के लिए आवश्यक होती है।
कीटनाशक फ़सल पर होने वाले हानिकारक कीड़ों को नष्ट कर देते हैं, लेकिन मानव पर इसका विपरीत परिणाम होता है। निसर्ग में अनेक दूषित घटक होते हैं। इसके कारण प्रदूषण के अनेक प्रकार हैं। इसके अंतर्गत हवा प्रदूषण, जल प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, मिट्टी और धरती प्रदूषण महत्वपूर्ण प्रकार है। आजकल सबसे बड़े पैमाने पर दिखने वाला प्रदूषण यानी हवा प्रदूषण है। हम आजकल सुन रहे हैं कि दिल्ली में हवा प्रदूषित है। हवा प्रदूषण यानी क्या? इससे पहले हम हवा यानी क्या, ये समझ लेंगे। हवा में प्रमुख रूप से कुछ गैसों, धूलिकण, भाप मौजूद होती है। हवा में नाइट्रोजन यानी नत्रवायु सबसे अधिक यानी अठहत्तर दशमलव शून्य नौ प्रतिशत, ऑक्सीजन तथा प्राणवायु बीस दशमलव पिचानवे प्रतिशत, अर्गॉन शून्य दशमलव तिरानवे प्रतिशत, कार्बन डाइऑक्साइड यानी कर्ब वायु शून्य दशमलव शून्य चार प्रतिशत होते हैं। हवा में धूलिकण होते हैं। इन धूलिकणों के आसपास बाष्प के कण जम जाते हैं। वे धूलिकण अनेक माध्यमों से तैयार होते हैं। वातावरण में धूलिकणों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, लेकिन यही धूलिकण जब प्रदूषक के रूप में आते हैं तब हवा प्रदूषित करते हैं। सामान्यतः धूलिकण दो प्रकार के होते हैं। कुछ धूलिकण बहुत छोटे यानी 10 माइक्रोमीटर से छोटे आकार के होते हैं। ये कण श्वसन मार्ग से शरीर में जा सकते हैं। अतिसूक्ष्म धूलिकण 2.5 माइक्रोमीटर से भी छोटे आकार के होते हैं और वे फेफड़ों में गहराई तक पहुँचते हैं। फेफड़ों में दीर्घकाल जमे रहते हैं। वे सूक्ष्म कण हानिकारक घटकों से बने होते हैं। वे खून में घुलकर खून प्रदूषित करके स्वास्थ्य पर घातक परिणाम करते हैं। दोस्तों, प्रकृति में मौजूद अनेक घटकों का हानिकारक दूषितीकरण यानी प्रदूषण है। इन परिसंस्थानों में जो हानिकारक बदलाव होते हैं उसे प्रदूषण कहते हैं। जिस जगह से प्रदूषण होता है तथा पर्यावरण में फैल जाता है वह उगम स्रोत है, और जिस जगह पर प्रदूषण ठहरता है तथा मानव तथा पशुओं को हानि पहुंचाता है वह प्राप्तकर्ता होता है।